अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दोस्तों को ये प्रॉब्लम आ रही है जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर स्कीम का laptop लिया हुआ है, जिसमें फ़ाइल्स जो हैं वो ऑटोमेटिक delete हो रहे हैं क्लिक या टच करने पर। तो ज़्यादातर इसकी एक ही वजह है और वो है उसका कीबोर्ड, जो कि एरर की वजह से अपने आप delete की कमांड रन कर रहा होता है और फाइल्स को delete कर देता है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ उसका हल क्या है। तो हम laptop के कीबोर्ड को डिसेबल करेंगे, क्योंकि पीएम के laptop में टच स्क्रीन होने की वजह से हम फिर भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अपने laptop के कंट्रोल पैनल में जाकर डिवाइस मैनेजर ओपन करें। और फिर नीचे कीबोर्ड्स ऑप्शन को एक्सपेंड करें। वहाँ आपको ये नज़र आएगा स्टैंडर्ड पी एस टू कीबोर्ड। उसके ऊपर राइट क्लिक करें और अनइंस्टॉल डिवाइस ऑप्शन को क्लिक करें। यहाँ से आप इसको अनइंस्टॉल कर दें, फिर पीसी को रीस्टार्ट करें। उसके बाद आपका कीबोर्ड काम नहीं करेगा, सिर्फ टच स्क्रीन काम करेगी और फाइल्स भी जो है ना delete नहीं होंगे। उसके बाद अगर आपको टच स्क्रीन के साथ साथ फ़िज़िकल कीबोर्ड की भी ज़रूरत हो तो उसके लिए आप यूएसबी पोर्ट से एक्सटर्नल कीबोर्ड लगाकर इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उसमें ये प्रॉब्लम नहीं होगा। यह सिर्फ laptop के बिल्ट इन कीबोर्ड की वजह से हो रहा था। तो दोस्तों, वीडियो देखने का शुक्रिया और मज़ीद इंफॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.